नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पूर्वी राय। आइए बढ़ते हैं आज की खास खबर की ओर। विधानसभा चुनाव की नजदीकियों के साथ ही राजनीतिक बयानबाजी भी जोर पकड़ने लगी है। वहीं आगामी चुनाव को लेकर राजनीतिक पार्टियों के मंथन का दौर भी जारी है। nahan में कांग्रेस की एक बैठक आयोजित हुई, जिसमें आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चा की गई। मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस के प्रदेश महासचिव अजय सोलंकी ने बताया कि इस बैठक में nahan विधानसभा क्षेत्र के सभी बूथों के अध्यक्ष व पार्टी पदाधिकारी हिस्सा नहीं रहे और आगामी चुनाव को लेकर रणनीति तैयार की जा रही है। सोलंकी ने दावा किया कि हाल ही में himachal pradesh में हुए उपचुनाव की तर्ज पर आगामी विधानसभा चुनाव में भी कांग्रेस पार्टी को बढ़त himachal pradesh में मिलने वाली है। उपचुनाव की तरह आगामी विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी himachal pradesh में एकजुटता के साथ चुनाव लड़कर जीत दर्ज करेगी। भाजपा पर निशाना साधते हुए सोलंकी ने कहा कि भाजपा खेमे में गुटबाजी चरम पर है और आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर कई नेता मुख्यमंत्री बनने के सपने देख रहे हैं। कांग्रेस ने स्थानीय भाजपा विधायक डॉक्टर राजीव बिंदल पर भी निशाना साधा है। कांग्रेसी नेताओं का कहना है कि पूर्व वीरभद्र सरकार के समय में हुए विकास कार्यों से मौजूदा विधायक द्वारा लिया जा रहा है। कांग्रेस नेता अजय सोलंकी ने कहा कि पूर्व विधानसभा चुनाव के समय में कई वायदे लोगों से भाजपा द्वारा किए गए थे, जो वायदे पार्टी पूरे नहीं कर पाई है। ऐसे में जनता मौजूदा सरकार से खफा है।
और ये जो बैठक है हमारी आगामी विधानसभा चुनावों को लेकर आज मंथन किया जा रहा है, किस तरह से हमने जो यहाँ भ्रष्ट और झूठे वायदों वाली सरकार के खिलाफ जो है हमने बूथ स्तर पे किस तरह से जो लोगों को जागरूक करना है, किस तरह से हमने बूथ की मैनेजमेंट करनी है, किस तरह से जो हमने जो इनकी हमारे यहाँ स्थानीय जो नेता भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं उनकी जो जो उन्होंने झूठे वायदे पिछले चुनावों में लोगों को गुमराह करने के लिए दिए, किस तरह से उनको जो है जागृत करना है लोगों को उन वायदों से, तो उसको लेकर जो है आज मंडल की बैठक की जा रही है। और इसमें सभी कॉन्स्टिट्यूंसी के प्रत्येक बूथ, एक सौ इक्कीस बूथों के सभी बूथ कमेटीज़ के अध्यक्ष और वहाँ के कार्यकारिणी के लोग हमने बुलाए हैं। जिस तरह से प्रदेश की सरकार साढ़े चार वर्षों में nahan में, विशेषकर nahan निर्वाचन क्षेत्र की बात कहूँगा कि कोई भी नया कार्य जो बताएं भारतीय जनता पार्टी के नेता जो उन्होंने nahan निर्वाचन क्षेत्र में किया है, केवल पिछली सरकार जो राजा वीरभद्र जी के किए हुए कार्यों का शिलान्यास और उद्घाटन जो तो आजकल सुनने में आ रहा है तो उसमें तो ये लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी बिखरा हुआ कुनबा है और मुख्यमंत्री के जो है सपने कई नेता भारतीय जनता पार्टी में ले रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता ही जो है कई दिनों से अफवाहें उड़ा रहे हैं कि मुख्यमंत्री चेंज होने वाला है, मुख्यमंत्री कोई और बनने वाला है। तो ये तो एक केवल राजनीतिक बयान है भारतीय जनता पार्टी का, ये ऐसा नहीं है। कांग्रेस पार्टी एकजुट है और कांग्रेस पार्टी ने पिछले अभी बाई इलेक्शन में भी परिचय दिया है परिचय दिया है एकजुटता का और चारों सीटें जीती है। और हाल ही में अभी जो चार विधानसभा चुनाव उससे थोड़ी सी ऑक्सीजन जो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को मिली है, लेकिन himachal pradesh की परिस्थितियां विभिन्न है और himachal pradesh की क्या परिस्थिति है वो लोगों ने जो है अभी हाल ही में बाई इलेक्शन में उसका जवाब दिया है। और इसमें सौ प्रतिशत में हमें विश्वास है कि आगामी विधानसभा चुनाव में भी जो है जैसा बाई इलेक्शन में रिजल्ट आया उससे भी बढ़कर जो है भारतीय जनता पार्टी जो है दस के दो दस के आंकड़े तक को भी नहीं छू पाएगी, ये मेरा दावा है। बड़ा घोटाला जो है कोरोना काल में जो हुआ है इसके बारे में जो है लोगों को जागरूक किया जाएगा, लोग घर घर तक इसकी जानकारी दी जाएगी और सवाल पूछा जाएगा माननीय विधायक जी से कि जब ये पीपी किट घोटाला हुआ, डायरेक्टर साहब निलंबित हुए और डायरेक्टर साहब के साथ जो व्यक्ति फ़ोन पे बातचीत करता हुआ पाया गया, जो कि जिसके ऊपर केस भी रजिस्टर्ड हुआ है, वो कौन व्यक्ति है और किस चीज़ की वो डील हो रही थी और माननीय विधायक जी ने प्रदेश अध्यक्ष पद से क्यों इस्तीफा दिया, ये लोग जनता जानना चाहती है। और उस उस केस के को क्यों दबा दिया गया, क्यों उसकी जांच आगे नहीं की गई, हम पूछना चाहते हैं प्रदेश सरकार से।
आज के अंक में फिलहाल इतना ही। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अरे दीजिए ना, क्या कर रहे हैं आप?
अरे यहाँ भी भूषण ज्वेलर्स।
जी बिल्कुल, बहू जब लाखों में एक हो तो लाखों में एक ज्वेलरी ही चलेगी ना।
<laughs> बिल्कुल सही कहा।
विश्वास की परंपरा और शुद्धता का मजबूत बंधन, अनमोल रिश्तों के लिए अनमोल आभूषण, भूषण ज्वेलर्स।